हेलो दोस्तों, welcome to Cyber Tech और मैं हूं आपका दोस्त aijaz shah। Friends, crypto currency market के अंदर एक बुल रन यहां पर पैदा हो चुका है। अब यहां पर सोचना समझना एक्चुअली ये होता है हमें कि किन कॉइन्स के अंदर हम इन्वेस्टमेंट्स करें। जब कॉइन मार्केट कैप या कॉइन गेको आप खोलते हैं या फिर जो भी एक्सचेंज आप यूज़ करें उनको जब खोलते हैं तो टॉप पर आपको जो कॉइन्स मतलब दिखने में आते हैं तो वही होते हैं जिनके प्राइस बढ़ रहे होते हैं या मार्केट कैप जिनकी ज़्यादा होती है। लेकिन यहाँ पर एक्चुअली डिसाइड करना बड़ा मसला होता है कि किन के अंदर हमें इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए, किन का प्राइस बढ़ सकता है और बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। लेकिन एट the same time एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क यहाँ पर होता है कि जिस कॉइन के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट आपकी सेफ कितनी है। सेफ के लिए फंडामेंटल्स देखे जाते हैं, उसकी ग्रोथ देखी जाती है या फिर उसकी जो हिस्टोरिकल डेटा है उस प्रोजेक्ट की क्रिप्टो मार्केट के अंदर कि जो प्रोजेक्ट आप चूज कर रहे हैं वो पुराना कितना है, ठीक है, लेकिन वो और कितने बेयर मार्केट जो है वो मार्केट में उसने स्टे लिया है या स्टे किया है। यहां पर तीन ऐसे कॉइन मैं आपको बताने वाला हूं जिनको आप दोस्तों मतलब इन सारे जो जो भी क्राइटेरियाज मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं उनमें आप वो उसमें फिट बैठते हैं, ठीक है। आप कह सकते हैं कि यार ये क्रेडिबिलिटी भी इनकी है, टेक्नोलॉजिकली भी एडवांस हैं, ठीक है, अपने हिसाब से, और कोई मतलब मोटिवेशन भी है उनके पास, कोई मकसद भी है काम करने के लिए, ठीक है, कि क्रिप्टो मार्केट के अंदर वो आए हैं तो वो क्या कर रहे हैं। और एक और सबसे बड़ी बात कि वो अंडर वैल्यूड भी हैं, अभी मतलब आप थोड़े से पैसों के साथ उनको बहुत ज़्यादा बाय भी कर सकते हैं। एक चीज और यहां पर ऐड करना चाहता हूं, क्रिप्टो करेंसी मार्केट के अंदर ये जो कॉइन्स की सप्लाई का एक बहुत बड़ा मसला समझा जाता है, मतलब उस वक्त हमें ये बड़ा मसला समझ में आता है जब कोई कॉइन जो है वो उसका प्राइस नीचे चल रहा होता है, ठीक है, तो हम समझते हैं कि यार इसको कुछ सेल ही कर दें, मतलब इसको उसकी कुछ बर्निंग ही कर दें तो हमारे कॉइन्स की जो प्राइस है वो बढ़ जाएगी। और बहुत सारे ऐसे कॉइन्स हैं मतलब जिनके अंदर बहुत बड़ी मार्केट कैप है, बहुत बड़ा पैसा यहाँ पर लगा हुआ है, लेकिन वो उनके कॉइन जो है वो अंडर वैल्यूड इसलिए है कि उनकी सप्लाई जो है वो अच्छी खासी है। और बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हमने देखे हैं कि मतलब उनके पास वाइट पेपर के अंदर या उनके जो मकसद होते हैं उनके प्रोग्राम के अंदर ये बर्निंग शर्निंग का कोई सिस्टम ही नहीं होता, लेकिन आगे चलकर एक साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद कोई ऐसा वो सिस्टम बना लेते हैं अकॉर्डिंग टू मार्केट कंडीशंस कि उनको कुछ कॉइन्स जो वो बर्न करने पड़ जाते हैं। इसमें बीएनबी भी आ जाता है, इथेरियम भी आ जाता है और रिसेंटली SHIBA INU को भी हमने देखा है दोस्तों, पेन केक स्वैप के टोकन को भी हमने देखा है कि उन्होंने अपने फिफ्टी परसेंट कॉइन बर्न जो वो यहाँ पर कर दिए। तो अगर ये चीज़ भी जहन में रखें तो ये तीनों प्रोजेक्ट जो कि मैं अभी आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ये इस बर्निंग के मैकेनिज्म को भी आगे जो है वो और ज़्यादा जो है वो आपके सामने लेकर आ सकते हैं और उनका price more than one dollar possibly जा सकता है। और इस वक्त वो आपको कुछ सेंट्स के अंदर मिल रहे हैं। आप यहां पर अपनी स्क्रीन पर जरा देख लें, crypto currency three under valued coin under one with safe potential. अब ये सेफ पोटेंशियल बड़ा ज़रूरी है, इसको आप कभी भी नहीं भुलाया करें, क्योंकि आपका जो मतलब अमाउंट है, पहला तो वो है कि आप मतलब जो, जो भी आपके पास अमाउंट पड़ा हुआ है पहले तो आप उससे मोहब्बत करें ना कि वो ना चला जाए, ठीक है। ठीक है, रिस्क लेना चाहिए, लेकिन रिस्क का रेशियो हमेशा ट्वेंटी एटी रखते हैं ना हम, फिफ्टी फिफ्टी पर जब आ जाते हैं तो सट्टा हो जाता है, इसलिए इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, The cryptocurrency market is busting with the coins that projects massive earning potential with such uh, exclusive spree of coins offering stellar profits. तो यहाँ पर मतलब ये तो मैं शुरू में ही आपके साथ बात कर चुका हूँ कि कॉइन ये जो क्रिप्टो मार्केट है वो इस तरह से आपको ऑफर कर रहा है कि अब उनके प्राइसेस जो वो बहुत ज़्यादा ऊपर जाने लगे। अच्छा, यहाँ पर जो कॉइन है नंबर वन पर दोस्तों इसको इसमें आ जाता है xrp। xrp एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि मतलब एक लंबे टाइम से यहाँ पर मौजूद है। इसने अपना हाई जो यहाँ पर बनाया हुआ है वो है तीन डॉलर, लेकिन इस वक्त इसका प्राइस डाउन चल रहा है और ये एक सेफ हेवन आपके लिए हो सकता है। इसकी अगेंस्ट लीगल एक्शन जो है वो बहुत दफ़ा अमेरिका के अंदर लिए गए, लेकिन ये हमेशा कामयाबी हो जाता है और मार्केट के अंदर स्टे भी किया हुआ है, पेमेंट सिस्टम पर ये लोग काम करते हैं और बिल्कुल मार्केट में रुका हुआ है। और ये जो बुल रन है इसके अंदर चांस इस चीज़ के हैं, बड़े बड़े एनालिस्ट ऐसा कहते हैं, मतलब मे भी चला जाए, लेकिन मैं वो तो नहीं कह रहा कि लोग तो कहते हैं भैया ये पाँच डॉलर तक चला जाएगा, लेकिन मैं कहता हूँ कि अगर ये दो तीन डॉलर तक भी चला गया, चलो दो डॉलर तक भी अगर चला जाता है ना, तो एक ज़बरदस्त प्रॉफिट जो है वो आपको मिल सकता है। उसके बाद दोस्तों जो करेंसी है उसका नाम है tron. अब ये वो कॉइन है जो कि ब्लॉकचेन थर्ड नंबर पर सबसे बड़ी ब्लॉकचेन जिसको समझा जाता है, मतलब बिटकॉइन, फिर इथेरियम, बिटकॉइन को अगर छोड़ भी दें तो इथेरियम और बी एस सी के बाद tron जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है और इकोसिस्टम के अंदर बहुत सारी चीज़ें इनके साथ जो वो जुड़ी हुई हैं। इसने प्रीवियस अपना हाई जो बनाया दोस्तों वो बनाया 17 सेंट का, और रिसेंटली ये 14 सेंट तक जाने के बाद इसने जो वो थोड़ा ये ब्रेक आया है। मेरा ख्याल है जिस तरह से ये चल रहा है कि इसका जो हाई है यहाँ पर कुछ ही दिनों में शायद 27 सेंट्स तक जो है वो बन जाए, और नेक्स्ट जो बुल रन बाकायदा अपने पीक टाइम पर जब होगा तो ये मे बी 50 सेंट से लेकर वन डॉलर तक भी पॉसिबल ही जा सकता है। अब यहाँ पर ये चीज़ भी आपने अपने दिमाग में रखनी है कि अगर ये सोचते हैं ऐसा, जो कि इन्होंने अपनी वेबसाइट वगैरह पर भी लिखा हुआ है और कभी कभार ऐसी शेयरिंग भी ये लोग करते हैं कि हम वन डॉलर तक जा सकते हैं। अगर tron की जो टीम है वो ऐसा सोचती है कि हम वन डॉलर पर चले जाएं तो पॉसिबिलिटी इस चीज़ की ये भी है कि एक ऐसे बुल रन के टाइम पर ये लोग जो है वो कोई बर्निंग शर्निंग का सिस्टम बना दें, कोई उसके अंदर चेंजिंग कर दें अपनी ब्लॉकचेन के अंदर, और यहाँ पर जो है वो एक बर्निंग शुरू हो जाए, उसकी वजह से भी पॉसिबिलिटी है कि इसका प्राइस जो है वो वन डॉलर तक पॉसिबली जा सकता है। इस वक्त बहरहाल आपको ये तेरह सेंट के अंदर मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों ये मतलब ये भी मेरा फेवरेट कॉइन है और यहाँ पर इसका जो प्राइस चल रहा है ये तकरीबन साढ़े चार पाँच सेंट के अंदर चल रहा है। vechain दोस्तों चाइना नैरेटिव का टोकन है और इसका प्राइस जो है वो हाई दोस्तों बना हुआ है ट्वेंटी थ्री सेंट्स तक का।
ये इस वक्त आपको जस्ट तीन से चार सेंट पाँच सेंट तक मिल रहा है, तो बीस सेंट तो यहाँ पर एक जो है वो रिकवरी हो सकती है अपने ऑल टाइम हाइज पर जाने के लिए ही, मतलब जस्ट अपने ऑल टाइम हाइज पर चले जाए तो यहाँ पर ये आपको रिकवरी मिल जाएगी, ठीक है। बीस सेंट आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल सकते हैं एक एक कॉइन पर। अगर हम बात करें कि पोटेंशियल वाइज टेक्नोलॉजिकली देखें और फिर बुल रन का जो पोटेंशियल है कि कितना वॉल्यूम इस बुल रन के अंदर एक्चुअली हो सकता है, ये जो मार्केट जो है वो मतलब प्रीवियस बुल रन के अंदर तीन ट्रिलियन डॉलर तक गया था, पॉसिबली दोस्तों ये छः बिलियन डॉलर तक जा सकता है, मतलब पाँच बिलियन डॉलर तक जा सकता है। अगर इतना जाता है तो एक बहुत बड़ा वॉल्यूम जो है वो क्रिप्टो करेंसी के जितने भी कॉइन्स हैं उनके अंदर यहाँ पर आने वाला है और अल्टीमेटली टॉप के जितने भी कॉइन हैं उनके अंदर सबसे ज़्यादा पैसा आएगा। तो यहाँ पर चांस इस चीज़ के हैं कि वेट का जो प्राइस है वो भी वन डॉलर को जाकर टच करे और बर्निंग शर्निंग का जैसे मैंने कहा तो इस तरह का कोई मैकेनिज्म ये लोग भी इंट्रोड्यूस पॉसिबली करवा सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर दोस्तों मतलब सेफ इन्वेस्टमेंट से आते हैं और एक लंबा और ज़बरदस्त प्रॉफिट यहाँ पर चाहते हैं तो इन तीन कॉइन के अंदर एक बहुत बड़ा पोटेंशियल मौजूद है जो कि आपको सेफ भी रखता है और प्रॉफिट्स भी दे सकता है। यहाँ पर मैं थोड़ा tron को थोड़ा यहाँ से अलग करूँगा कि tron का प्राइस रिसेंटली बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, ठीक है। थोड़ी यहाँ पर करेक्शन हो जाए और थोड़ा सस्ते में अगर आपको ये कॉइन मिल जाता है तो आपके प्रॉफिट्स के लेवल जो है वो और भी बढ़ जाएंगे। इसलिए इन चीज़ों को आप जहन में ज़रूर रखिएगा। तीनों कॉइनों को देखें आप और फिर जो भी आपको सही लगे आप इन्वेस्टमेंट करें। अगर तीनों सही नहीं लगते तो ना कीजिएगा, अपनी रिसर्च ज़रूर करें और उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट किया करें। हमारी ये जो वीडियोस वगैरह हैं ये एक्चुअली आपके लिए फाइनेंशियल एडवाइस नहीं होते, हम अपनी इंफॉर्मेशन और अपना जो मतलब एक्सपीरियंस है वो आपके लिए यहाँ पर शेयर करते रहते हैं। ये जस्ट एक पार्ट होगा आपकी रिसर्च का, इसके अलावा भी बहुत कुछ आपको समझना चाहिए, उसके बाद अपनी इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।